नमस्कार दोस्तों, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Karpuri Thakur को भारत रत्न मिलने की घोषणा के साथ ही सियासी गलियारों में हलचल तेज हो गई है। ऐसे में यह जानना जरूरी है कि जननायक Karpuri Thakur कौन है, वह बिहार में कहाँ जन्मे और उनका सियासी सफ़र कैसा रहा, उन्होंने अपने जीवन काल में किस तरह की राजनीति को आगे बढ़ाया। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Karpuri Thakur को भारत रत्न सम्मान मिलेगा। केंद्र सरकार की ओर से इसकी घोषणा कर दी गई है। इधर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर प्रदेश के मुख्यमंत्री Nitish Kumar तक ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया भी दी है। पीएम ने जहां Karpuri Thakur को सामाजिक न्याय का पथ प्रदर्शक बताया है, वहीं मुख्यमंत्री ने इस फैसले पर खुशी जाहिर की है। ऐसे में बिहार की पृष्ठभूमि के कम परिचित लोगों के मन में सवाल उठेगा कि आखिर Karpuri Thakur कौन है। तो चलिए हम इस वीडियो में उन्हीं के बारे में बात करने वाले हैं। बिहार के दो बार मुख्यमंत्री बने Karpuri Thakur को जननायक कहकर संबोधित किया जाता है। उनका जन्म समस्तीपुर जिले के पितौछिया गांव में नाई समाज में 24 जनवरी 1924 को हुआ था। वह साल उन्नीस सौ बावन में पहले विधायक चुने जाने के बाद आजीवन वह किसी न किसी सदन के सदस्य रहे। 1970 से उन्नीस के बीच बिहार के दो दो बार मुख्यमंत्री के बाद बिहार में विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष भी रहे। अपने जीवन काल में Karpuri Thakur के इतने अहम पदों पर रहने बावजूद उनके पास न तो घर था और न ही कोई गाड़ी। यहाँ तक कि उनके पास अपनी पैतृक ज़मीन भी नहीं थी। राजनीति में ईमानदारी, सज्जनता और लोकप्रियता ने कर्पूरी को जननायक बना दिया था। कर्पूरी का निधन चौंसठ वर्ष की उम्र में 17 फरवरी 1988 को हुआ था। कर्पूरी ने आजीवन कांग्रेस के विरुद्ध राजनीति की थी। आपातकाल के दौरान इंदिरा गांधी उन्हें गिरफ्तार करने में कामयाब नहीं हो पाई। कर्पूरी सर्वोच्च पद पर पिछड़े समाज के व्यक्ति को देखना चाहते थे। कर्पूरी राजनीति में परिवारवाद के प्रबल विरोधी थे। ठाकुर ने जीवित रहने तक उन्होंने अपने परिवार के किसी भी सदस्य को राजनीति में नहीं आने दिया। Karpuri Thakur को भारत रत्न देने से क्या है सियासी मायने? देश में कुछ दिनों बाद लोकसभा चुनाव की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। इससे पहले केंद्र सरकार ने Karpuri Thakur को भारत रत्न देने की घोषणा की है। ऐसे में इस फैसले को राजनीति से जोड़कर देखा जा रहा है। केंद्र सरकार का यह फैसला कई मायनों में अहम है। कारण यह कि यह वर्ष Karpuri Thakur का जन्म शताब्दी वर्ष है। सभी दल अपने अपने हिसाब से उनकी जयंती मनाने के लिए समारोह कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। जानकार मानते हैं कि देश के सभी दल, बल्कि खास तौर पर बिहार की राजनीतिक पार्टियां खुद को Karpuri Thakur की सियासी जमीन और प्रभाव के करीब दिखाने की कोशिश में हैं। चुनाव के नज़दीक आने पर ऐसा होना स्वाभाविक भी है।
माना जा रहा है कि कर्पूरी के सहारे बिहार में भाजपा ने अपनी चुनावी लाइन को स्पष्ट करने की दिशा में बड़ा संकेत दिया है। इधर बिहार में पहले से गठबंधन सरकार चल रहे राजद और जदयू भी बड़े कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। जदयू ने पहले ही कर्पूरी के पैतृक गांव एवं पटना में चार दिनों के कार्यक्रम की तैयारी कर रखी है। बिहार में इन कार्यक्रम के जरिए करीब करीब सभी छोटे बड़े दल कर्पूरी को अपना बताने की होड़ में हैं। वह अंत्योदय समाज के प्रति जननायक के योगदान को याद कर रहे हैं। सभी ठाकुर के असली वारिस होने का दावा कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री Nitish Kumar की प्रतिक्रिया। भारत रत्न देश का सर्वोच्च सम्मान है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्पूरी को यह सम्मान देने की घोषणा करने के बाद उन्हें सामाजिक न्याय का पथ प्रदर्शक बताया है। पीएम ने कहा कि कर्पूरी को यह सम्मान उनके योगदान के लिए तो है ही, एक न्यायपूर्ण समाज के लिए काम करते रहने के लिए भी हमें प्रेरित करेगा। इधर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने इस संबंध में अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि केंद्र सरकार ने बिल्कुल सही फैसला लिया है। जनता दल यूनाइटेड की सालों पुरानी मांग अब पूरी हो गई।